तो स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber Dev में दोस्तों। तो दोस्तों समसामयिकी February का ये सेकंड पार्ट है, इससे पहले हम लोग एक पार्ट ला चुके हैं और जनवरी की जो समसामयिकी थी यानी कि जो करंट अफेयर जनवरी का था उसके हम सिक्स पार्ट लेके आ चुके हैं दोस्तों। वो सभी आपने नहीं देखे हैं तो जाइए, उनके लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे दोस्तों, वहाँ से देख लीजिए, क्योंकि करंट अफेयर जो है वो बहुत सारे एग्जाम्स के लिए अपना एक अलग योगदान, अपना एक अलग महत्व रखते हैं दोस्तों। शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। मोबाइल सेवा प्रदाता कंपनी एयरटेल द्वारा दिसंबर 2019 में वी ओ वाईफाई यानी कि वॉइस ओवर वाईफाई कॉलिंग की सुविधा शुरू करने के पश्चात वह कंपनी जिसके द्वारा ये सुविधा शुरू की गई, तो सबसे पहले तो शुरू किया एयरटेल ने जो वाईफाई कॉलिंग का सिस्टम। तो दोस्तों उसके बाद दूसरी कंपनी वो कौन सी थी जिसने वाईफाई कॉलिंग शुरू की? जियो, वोडाफोन आइडिया या फिर बीएसएनएल। तो दोस्तों वो कंपनी थी जियो सेकंड नंबर पे, पहले नंबर पे एयरटेल। 8 जनवरी 2019 से संपूर्ण भारत में सुविधा शुरू कर दी गई है। तो जनवरी में की जियो ने और दिसंबर में की एयरटेल ने। दोस्तों इस सुविधा को पता है आपको कैसे यूज़ करना, बिल्कुल फ्री है। आप कोई भी एक अपना स्मार्टफोन ले लीजिए, उसको वाईफाई कोई भी डिवाइस है तो उससे आप कनेक्ट कीजिए और जैसे ही कॉल लगाएंगे तो वाईफाई का सिग्नल प्लस कॉलिंग का सिग्नल आएगा साथ में, तो आइकन आएगा, तो उससे आप समझ जाओगे कि अब जो है वॉइस ओवर वाईफाई। दोस्तों इसमें क्या है कि थोड़ी सी क्वालिटी जो है वो और अच्छी क्लियर होके आती है। जैसे बीच में एक जो वी ओ एल टी यानी कि वॉइस ओवर एल टी जो फोर जी कॉलिंग जो थी, ठीक उसी की तरह ये एक सुविधा है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। आर बी आई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा के वाई सी यानी कि नो योर कस्टमर नियमों में वीडियो आधारित ग्राहक पहचान प्रक्रिया V C I P video based customer information process नामक नवीनतम संशोधन कब किया गया? तो ये जो है वीडियो बेस्ड जो है के वाई सी, के वाई सी आमतौर पे आपको खुद वहाँ जाके करवानी पड़ती है, आपके अलग अलग डॉक्यूमेंट्स होते हैं उस बेस पे होती है, लेकिन ये वीडियो आधारित जो के वाई सी है वो कब शुरू की गई है? 1 जनवरी 2020, 5 जनवरी 2020, 9 जनवरी 2020 या फिर 21 जनवरी 2020 को। तो वी सी आई पी नामक जो है ये कस्टमर इंफॉर्मेशन प्रोसेस यानी कि वीडियो से जो के वाई सी की सुविधा शुरू की गई दोस्तों 9 जनवरी 2020 को शुरू की गई है। इस नए संशोधन के तहत दूरस्थ स्थान जहां ऑफलाइन के वाई सी संभव नहीं है वहां पर डिजिटल के वाई सी की जा सकती है, जिसके अंतर्गत के वाई सी प्रक्रिया के दौरान ग्राहक द्वारा दिखाए गए पैन कार्ड की साफ तस्वीर भी मान्य होती है। तो के वाई सी मैंने आपको बता दिया, नो योर कस्टमर, ठीक है दोस्तों। के वाई सी हेतु जो मान्य दस्तावेज है वो आप देख लीजिए, पासपोर्ट, मतदान पहचान पत्र जो आइडेंटिटी कार्ड होता है हम वोटिंग करते टाइम यूज़ करते हैं वो, Aadhaar card, PAN card, driving licence या फिर नरेगा जॉब कार्ड, इनमें से कोई भी जो अगर दस्तावेज है तो वो भी आपका मान्य रहेगा दोस्तों। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड यानी कि नालको के नवीन अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? तपन कुमार चंद, श्रीधर पात्रा, अतुल कर्णवाल या फिर के विजय कुमार। तो दोस्तों वो है श्रीधर पात्रा जो कि नालको के नए हेड हैं। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। किस आईएएस अधिकारी को सूचना और प्रसारण मंत्रालय का नया सचिव नियुक्त किया गया है? हरिमोहन, रवि मित्तल, के विजय कुमार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो वो आईएएस अधिकारी जिनको सूचना और प्रसारण मंत्रालय का नया सचिव बनाया गया दोस्तों, तो वो है रवि मित्तल। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसरो द्वारा मानव मिशन हेतु अंतरिक्ष यात्री प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना किस राज्य में की जाएगी? केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, राजस्थान। तो इसरो द्वारा जो है अंतरिक्ष यात्री प्रशिक्षण केंद्र की जो स्थापना दोस्तों वो कर्नाटक में की जानी है। कर्नाटक के चित्रदुर्गा स्थित चल्लकेरे में 6 जनवरी 2020 को इस केंद्र के विकास हेतु 2700 करोड़ के बजट का प्रस्ताव तैयार हो चुका है, जो अगले तीन साल में तैयार होगा, जिससे मिशन गगनयान के अंतर्गत 2022 तक तीन यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा दोस्तों। तो ये गगनयान की योजना है। और जैसा कि मैंने आपको जो है जनवरी वाले Current Affairs में बताया भी था कि गगनयान मिशन के तहत जो है जो लोग जाने वाले हैं वो अपने इंडियन एयरफोर्स के लोग हैं, क्योंकि वो थोड़ा सा ऊंचाइयों पे उड़ चुके हैं तो उनको थोड़ा सा नॉलेज है आसमान की, एक तरीके से हम अपने आम भाषा में कहें तो। तो एक आम आदमी को सेलेक्ट करके अंतरिक्ष में भेजना बहुत टफ है, बहुत सारी प्रक्रियाओं से गुजरना है, लेकिन वो लोग हैं वो पहले ही उन टफ सिचुएशंस में रहे हुए हैं, क्योंकि फाइटर प्लेन उड़ाना और एक रॉकेट ऑलमोस्ट सिमिलर थिंग है। वो चलो सीधे अंतरिक्ष की तरफ जाते हैं, इनकी स्पीड भी काफ़ी जो है उस लेवल की होती है, तो इसीलिए अंतरिक्ष यात्रियों के रूप में चयन किया जाता है इंडियन एयरफोर्स के जो सैनिक हैं उनका। हाल ही में नवगठित झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष कौन बने हैं? सीपी सिंह, शशांक शेखर भोक्ता, दिनेश उरांव या फिर रविंद्र नाथ महतो। तो दोस्तों जो नए अध्यक्ष है झारखंड विधानसभा के वो है रविंद्र नाथ महतो। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। किस राज्य की सरकार द्वारा सीएए यानी कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर की गई है? केरल, कर्नाटक, राजस्थान, तमिलनाडु। तो वो राज्य दोस्तों जो है वो है केरल। राज्य बनाम राज्य अथवा राज्य बनाम केंद्र के मामलों हेतु निर्मित अनुच्छेद 131 के अंतर्गत केरल सरकार द्वारा यह कदम उठाया गया है। सीएए के विरुद्ध न्यायालय जाने वाला केरल जो है वो पहला राज्य है दोस्तों। अनुच्छेद 131 का प्रयोग सर्वप्रथम उन्नीस में पश्चिम बंगाल ने किया था। तो ये अनुच्छेद 131 क्या है दोस्तों? इसके तहत राज्य और केंद्र का कोई झगड़ा होता है या फिर राज्य और राज्यों का कोई झगड़ा होता है तो उसमें जो है 131 अनुच्छेद के अंतर्गत जो है वो कोर्ट जाते हैं और कोर्ट यानी कि सर्वोच्च न्यायालय उनका ये मामला निपटाता है। तो उसी के तहत जो है उन्होंने केंद्र सरकार के विरुद्ध वो कोर्ट में गए हैं। कौन? केरल सरकार। तो वहाँ पे जो अनुच्छेद यूज होता है अनुच्छेद 131। और इसका सबसे पहला प्रयोग तो पश्चिम बंगाल ने किया था और वर्तमान जो प्रयोग है वो सीए के विरुद्ध केरल ने किया है दोस्तों। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एशियन विकास बैंक यानी कि एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक के दसवें अध्यक्ष कौन चुने गए हैं?
मसात्सुगु अस्कावा, ताकेहिको नकाओ, के विजय कुमार या फिर एम वी रमन्ना। तो दोस्तों जो दसवें अध्यक्ष, जो नवीनतम अध्यक्ष एडीबी के वो है मसात्सुगु अस्कावा। अस्कावा वर्तमान में जापान के प्रधानमंत्री और वित्त मंत्री के विशेष सलाहकार के रूप में भी काम करते हैं, तो उनको बनाया गया। दोस्तों अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। National stock exchange of India limited यानी कि एनएसई द्वारा अपना नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? अतुल कर्णवाल, गिरीश चंद्र चतुर्वेदी, रवि मित्तल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एनएसई के जो नए अध्यक्ष हैं वो दोस्तों वो है गिरीश चंद्र चतुर्वेदी। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं दोस्तों। भारतीय क्रिकेट टीम के किस तेज गेंदबाज को बीसीसीआई द्वारा वार्षिक पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ पुरुष अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर, जिसको पॉली उमरीगर पुरस्कार भी बोलते हैं, से सम्मानित किया गया है दोस्तों? तो वो कौन है? भुवनेश्वर कुमार, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी या फिर ईशांत शर्मा। तो वो तेज गेंदबाज जिनको बीसीसीआई ने सर्वश्रेष्ठ पुरुष अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर का अवार्ड दिया है, तो दोस्तों वो है जसप्रीत बुमराह, यानी कि पॉली उमरीगर पुरस्कार के विजेता जसप्रीत बुमराह। टेस्ट क्रिकेट में दक्षिण अफ्रीका, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज, इन सब के विरुद्ध पाँच पाँच विकेट लेने वाले एकमात्र एशियाई गेंदबाज जो हैं वो जो है अपने बुमराह है। उनको दिलीप सरदेसाई पुरस्कार भी दिया गया, तो दो पुरस्कार इनको दिए गए। फिर कृष्णमाचारी श्रीकांत को colonel C K Naidu life time achievement award से पुरस्कृत किया गया। पुरुष सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय पदार्पण यानी कि सबसे बढ़िया डेब्यू किसने किया, तो वो मयंक अग्रवाल है, क्योंकि आई थिंक ऑस्ट्रेलिया वो टीम थी जिनके विरुद्ध उन्होंने सेंचुरी वगैरह बनाई थी, वो भी विदेशी पिचों पे, तो बहुत इंपॉर्टेंट। सेकंड जो दिलीप सरदेसाई पुरस्कार दिया गया वो नई द वॉल चेतेश्वर पुजारा को दिया गया। ओरिजिनल द वॉल जो है वो राहुल द्रविड़, जो अब टीम इंडिया में नहीं है, रिटायरमेंट ले चुके हैं। और अब जो मेरे नज़रिए में दूसरी जो द वॉल अगर कोई है तो वो चेतेश्वर पुजारा है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। बीसीसीआई द्वारा वार्षिक पुरस्कार समारोह में किस महिला क्रिकेटर को सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय महिला क्रिकेटर का पुरस्कार दिया गया? मिताली राज, झूलन गोस्वामी, स्मृति मंधाना या फिर पूनम यादव। तो किन्हें दिया गया दोस्तों? तो वो है पूनम यादव। झूलन गोस्वामी को महिला क्रिकेट में सबसे अधिक विकेट लेने हेतु, स्मृति मंधाना को सर्वाधिक रन बनाने हेतु सम्मानित किया गया। तो सबसे ज़्यादा विकेट झूलन गोस्वामी जो पहले कैप्टन भी थी टीम इंडिया महिला जो है उनकी, और स्मृति मंधाना को सबसे ज़्यादा रन बनाने हेतु सम्मानित किया गया है। अंजुम चोपड़ा जो कि कमेंटेटर है और जो है उनको महिला लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है। और दोस्तों महिला सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय पदार्पण जो है वो शेफाली वर्मा का है, उन्होंने सबसे बढ़िया डेब्यू किया है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। किस भारतीय क्रिकेटर को आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने सर्वश्रेष्ठ ओडीआई क्रिकेटर 2019 का पुरस्कार दिया है? विराट कोहली, रोहित शर्मा, सुरेश रैना, जसप्रीत बुमराह। तो कौन से वो क्रिकेटर है जिनको सर्वश्रेष्ठ ओडीआई क्रिकेटर 2019 का पुरस्कार दिया गया दोस्तों? तो वो है रोहित शर्मा। विश्व कप के दौरान पाँच शतक और पूरे वर्ष में सात शतकों के साथ 1490 रन बनाने हेतु रोहित शर्मा को ये पुरस्कार दिया गया है।
अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा किस भारतीय क्रिकेटर को ICC spirit of cricket award of the year पुरस्कार दिया गया है? महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली, सचिन तेंदुलकर या फिर के एल राहुल। तो दोस्तों ICC spirit of cricket award of the year जो दिया गया वो विराट कोहली को दिया गया। इसके पीछे रीज़न है, जब स्टीव स्मिथ को लोग बू कर रहे थे बहुत ज़्यादा अपने ऑस्ट्रेलिया में, क्योंकि वो गेंद संबंधी उनका कुछ विवाद था, तो उसके चक्कर में वो एक साल बाहर हो गए थे वो और डेविड वार्नर। तो जब वो वापस आए तो लोग उनको नापसंद करने लगे। तो विराट कोहली ने लोगों को इशारा करके कहा कि आप शांति रखिए और इनको ऐसे मत कहिए, इनको जो इन्होंने गुनाह किया था वो उनकी सज़ा भुगत चुके हैं और अब ये वापस बिल्कुल आए, बिल्कुल एक जो है निर्दोष व्यक्ति बन गए, तो प्लीज़ आप इनको ऐसे मत करिए और सम्मान दीजिए। तो इसी के लिए उनको दिया गया है ICC spirit of cricket award of the year Virat Kohli को। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। आईसीसी द्वारा दिया जाने वाला सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार प्लेयर ऑफ द ईयर 2019, जिसको सर गैरफील्ड सोबर्स ट्रॉफी भी कही जाती है, तो हरफन वाला बेन स्टोक्स को दिया गया 2019 का। तो वो किस देश के निवासी हैं? ऑस्ट्रेलिया, वेस्ट इंडीज, दक्षिण अफ्रीका या इंग्लैंड? तो बेन स्टोक्स को जो अवार्ड दिया गया दोस्तों वो हैं रहने वाले इंग्लैंड के, और ये बहुत ही बड़े आज के समय का ऑलराउंडर है। इंग्लैंड को चैंपियन बनाने में उनकी बहुत बड़ी भूमिका है। ऑस्ट्रेलिया के तेज गेंदबाज पैट कमिंस को best test cricketer of the year चुना गया और भारतीय तेज गेंदबाज दीपक चाहर को T twenty performance of the year का अवार्ड दिया गया, क्योंकि उन्होंने हैट्रिक ली थी। आईसीसी द्वारा इन पुरस्कारों का जो वितरण है दोस्तों वो 2004 से किया जा रहा है और सबसे पहले कोई क्रिकेटर, भारत के कोई व्यक्तित्व जो आईसीसी के अवार्ड जीते थे तो वो थे test cricketer of the year और क्रिकेटर ऑफ द ईयर, दोनों जो है अवार्ड उन्होंने जीते थे। वो तो आपको पता ही, राहुल द्रविड़, भारत की ओरिजिनल द वॉल, जिन्होंने जो ये दो अवार्ड जीते तो सबसे पहले व्यक्तित्व जो थे वो राहुल द्रविड़ थे। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। भारत में स्पेनिश शीर्ष डिवीजन फुटबॉल लीग जिसका नाम है ला लीगा का प्रथम प्रचारक यानी कि एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? सुनील छेत्री, बाईचुंग भूटिया, विराट कोहली या फिर रोहित शर्मा? तो वो है रोहित शर्मा दोस्तों। तो हालांकि फुटबॉल लीग है बट क्रिकेटर को जो है अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। ला लीगा के इतिहास में पहली बार है जब किसी क्रिकेटर को अपना एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। पेरिस में 2 दिसंबर को आयोजित समारोह बैलोन डी ओर पुरस्कार को रिकॉर्ड छठवीं बार किस फुटबॉलर ने जीता है? बैलोन डी ओर को Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar या फिर डिएगो माराडोना। तो ये जो पुरस्कार है दोस्तों ये छठी बार किस फुटबॉलर ने जीता तो वो है लियोनेल मेसी, जो कि अर्जेंटीना के रहने वाले हैं और इससे पहले इस पुरस्कार को जो है 5 बार जीता था दोस्तों। वो 5 बार किसने जीता अभी बताते हैं आपको। तो पूर्व में ये जो पुरस्कार है 5 बार जीतने का जो कीर्तिमान है वो फुटबॉल पुर्तगाल के फुटबॉलर क्रिस्टियानो रोनाल्डो के नाम था और अब इसको 6 बार जीत लिया है लियोनेल मेसी ने।
अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। महिला फुटबॉलरों में किसे फेमिनिन बैलोन डी और पुरस्कार दिया गया? तो पुरुषों वाले का ये सेम जो अवार्ड है, लेकिन इसमें फेमिनिन मतलब ये स्त्रियों के लिए है। Megan Rapinoe, Alex Morgan, A B Wambach या फिर कार्ली लोएड। तो किसको दिया गया दोस्तों? वो दिया गया मेगन रेपिनो को, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका की फुटबॉलर है, महिला फुटबॉलर है। 2019 फीफा विश्व कप में गोल्डन बॉल और गोल्डन बूट भी ये जीत चुकी हैं मेगन। उन्होंने ये पुरस्कार जो है वो दूसरी बार अपने नाम किया है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। आयुध निर्माणी बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सौरभ कुमार, हरिमोहन, जी के चतुर्वेदी या फिर रवि मित्तल। तो आयुध निर्माणी बोर्ड के जो नए अध्यक्ष है दोस्तों वो है हरिमोहन। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। भारतीय नागरिक लेखा सेवा के किस वरिष्ठ अधिकारी को देश के चौबीसवें लेखा महालेखा नियंत्रक के रूप में पदभार दिया गया है? सोमा रॉय वर्मन, अलका रेहानी भारद्वाज, संगीता रेड्डी या फिर सना मारिन। तो वो है दोस्तों सोमा रॉय वर्मन, जिनको ये जो पद दिया गया। इस पद पर आसीन होने वाली वो अब तक की सातवीं महिला है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी द्वारा 7 दिसंबर 2019 को राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार दिया गया। देखिए दोस्तों नाम सुनिए, राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार दिए गए। ये किस क्षेत्र के कर्मचारियों को दिए जाते हैं? सैन्य, नर्सिंग, वित्त या फिर निजी सेक्टर के कर्मचारियों को। तो दोस्तों ये दिए जाते हैं नर्सिंग जो होते हैं, नर्सेज वगैरह, उन सबको दिए जाते हैं। नर्सों द्वारा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों और हॉस्पिटलों में किए गए कार्यों के प्रति उत्साह और करुणा हेतु ये जो है अवार्ड दिए जाते हैं और उनको सम्मानित किया जाता है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। उनतीस नवंबर 2019 को भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण ने किस भारतीय रेलवे स्टेशन को फोर स्टार रेटिंग के साथ ही ई आर एस यानी कि ईट राइट स्टेशन का प्रमाण पत्र दिया? तो फोर स्टार जो है अपने उसमें मानक प्राधिकरण ने जो है खाद्य सुरक्षा में फोर स्टार और प्लस ई आर एस का जो है टैग दिया है, यानी कि ईट राइट स्टेशन। तो उस स्टेशन पर आप कुछ भी खाइए, सब कुछ बड़ा स्वच्छ है, बड़ा अच्छा है। तो वो कौन सा रेलवे स्टेशन है? New Delhi railway station, Bandra terminus railway station, Mumbai central railway station या फिर चेन्नई सेंट्रल दोस्तों। तो वो है मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। भारतीय वायुसेना ने किस वायुसेना प्रमुख के नाम पर छह राफेल प्रशिक्षक विमानों पर टेल नंबर आर बी चिन्ह जो है चिन्हित करने का निर्णय लिया? टेल नंबर मतलब जो है हवाई जहाज के लास्ट में जो एक जगह होती है वहाँ पे आर बी लिखा गया। तो ये किस पूर्व जो आ, उनके वायुसेना के हेड थे उनके नाम पे है? R K S Bhadauria, B S Dhanoa, N A K Browne या फिर पी वी नायक। तो दोस्तों वो है आर के एस भदौरिया, तो उन्हीं के नाम पर ये आर बी चिन्ह जो है अंकित किया गया है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण के नवीनतम अध्यक्ष के रूप में कार्यभार किसने ग्रहण किया है? N V Ramana, S A Bobde, A R Bhardwaj या फिर why we Chandrachud. तो दोस्तों वो है एन वी रमन्ना जो नए अध्यक्ष बने हैं। राष्ट्रीय सेवा विधिक सेवा प्राधिकरण जो है जिनको एन ए एल एस ए बोला जाता है की स्थापना समाज के कमजोर वर्गों को फ्री निःशुल्क कानूनी सेवाएं प्रदान करने हेतु की गई है। तो ये है राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण।
अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। दिसंबर 2019 में केंद्र सरकार द्वारा किस केंद्र शासित प्रदेश में वाहनों के पंजीकरण हेतु एक नवीन पंजीयन टैग, जिसको एल ए कहते हैं, की शुरुआत की गई? जैसे राजस्थान का आर जे होता है, गुजरात का जी जे होता है, ठीक है, तो ऐसे जो है एक नवीन टैग एल ए जो है वो किस केंद्र शासित प्रदेश हेतु आरंभ किया गया? लद्दाख, जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप या फिर दादरा नगर हवेली। तो एल ए में तो दो ही आ गए आपके, लद्दाख और लक्षद्वीप, लेकिन एल ए जो है वो लद्दाख का है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक ने किस नियंत्रक और महालेखा अधिकारी को बीसीसीआई की शीर्ष परिषद में जो है अपना प्रतिनिधि नामित किया है? संगीता रेड्डी, अलका रेहानी भारद्वाज, मनीषा कुलश्रेष्ठ या फिर आरुषि कौशल शर्मा। तो दोस्तों वो अधिकारी जो है वो है अलका रेहानी भारद्वाज। लोढ़ा समिति की जो नई सिफारिश है, नया जो संविधान है बीसीसीआई का, उसके अनुसार शीर्ष नेतृत्व में कैग की प्रतिनिधि की मौजूदगी आवश्यक है। तो नियंत्रक और महालेखक जो परीक्षक होते हैं उनका कोई भी एक बहुत बड़ा हेड जो है वो उसमें होना चाहिए अपने किसमें, लोढ़ा समिति की सिफारिश सिफारिशों के अनुसार बीसीसीआई में, ताकि वो बीसीसीआई का जो भी सारा आर्थिक नियंत्रण है उसके बारे में बातें पता रख सके दोस्तों। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हाल ही में भारत के विदेश सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देवेश श्रीवास्तव, हर्षवर्धन श्रृंगला, अतुल कर्णवाल या फिर संजीव मेहता। तो भारत के नए विदेश सचिव जो बने दोस्तों वो है हर्षवर्धन श्रृंगला। उन्नीस सौ चौरासी की आईएफएस यानी कि इंडियन फॉरेन सर्विसेज के बैच के अधिकारी श्रृंगला विजय गोखले से कार्यभार अपना जो है ग्रहण करेंगे दोस्तों। अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक डॉक्टर मनीषा घोष को अमेरिकी सरकार द्वारा क्या नियुक्त किया गया है? संघीय संचार आयोग की प्रमुख, औद्योगिक संघ इकाई की प्रमुख, विदेश मामलों की प्रमुख सलाहकार या फिर आर्थिक और विकास मामलात की प्रमुख। दोस्त दोस्तों जो है डॉक्टर मनीषा घोष को अमेरिकी सरकार ने नियुक्त किया है, संघीय संचार आयोग की प्रमुख जो है मतलब हेड नियुक्त किया है। डॉक्टर घोष जो है वो अमेरिकी संघीय संचार आयोग की प्रथम महिला प्रमुख बनी, इससे पहले सारे पुरुष ही बनते थे। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। देश के अठहत्तर से अधिक समाचार चैनलों के संघ न्यूज़ ब्रॉडकास्टर फेडरेशन यानी कि नेशनल ब्रॉडकास्टर फेडरेशन एनबीएफ जो 25 राज्यों में 14 विभिन्न भाषाओं में समाचारों का प्रसारण करता है। तो एक बहुत बड़ा ग्रुप है समाचार चैनल्स का एनबीएफ यानी कि नेशनल जो न्यूज़ ब्रॉडकास्टर फेडरेशन एनबीएफ, तो वो 25 राज्यों में उनके प्रसारण होते हैं और 14 विभिन्न भाषाओं में होते हैं। तो इस जो ग्रुप है, ये जो फेडरेशन है, इसके गवर्निंग बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किस व्यक्ति को चुना गया दोस्तों? तो दीपक चौरसिया, सुधीर चौधरी, रवीश कुमार, अर्नब गोस्वामी। तो दोस्तों किन्हें चुना गया? तो वो चुना गया अर्नब गोस्वामी को। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय साधारण बीमा निगम यानी कि GICI general insurance corporation of India के नवीन अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? देवेश श्रीवास्तव, श्रीधर पात्रा, रवि मित्तल या फिर गिरीश चतुर्वेदी। तो भारतीय साधारण बीमा बीमा निगम के जो नवीन अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक नियुक्त हुए हैं दोस्तों वो है देवेश श्रीवास्तव दोस्तों। तो आगे वाले जो क्वेश्चन है वो सारे आपको थर्ड पार्ट में मिल जाएंगे। तो दोस्तों तब तक रखिए अपना ख्याल, कोरोना का अभी भी साया चल रहा है हमारे ऊपर, तो उससे बच के रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना ख्याल रखिए। और thank you very much for watching. धन्यवाद, नमस्कार।